थिक्री नगर में पांच दिनों से चल रही अतिकरमन विरोधी मुहीम के तहर थिक्री तहसिलदार S.C. निगवाल ने दुकानदारों को कारण बताव नोटीस दिये हैं इस नोटीस में दुकानदारों से अपने स्वामीत्व के दस्तावेज मंगाए गए और दस्तावेज ना होने की दिशा में तीन दिवस के अंदर जगह खाली करने के निर्देश दिये हैं नोटीस देने से पहले राजस्व की टीम ने सभी दुकानों की सूची बनाई और प्रतेक दुकान की लंबाई और चोड़ाई की नाफ लेकर रजिस्टर में दर्ज़ की तत्पच्चा सभी दुकानदारों को चेताया गया कि साच की कारयले के बाहर जितने भी लोगों ने अधिकर्मन किया हुआ है वो स्वेच्छा से हटा ले नहीं तो बाद ने प्रशासन सक्ती से उन्हें हटाएगा पांच दिनों के अधिकर्मन हटाओं मुहीम के तहट नगर्व के चोपाटी पर सभी दुकानदारों के टीन सेट खोल दिये गए और कई गुम्टी धरकों ने कोने अपनी स्वेच्छा से ही हटा ली ठीक्री से सुरेंद्र बर्मा की रिपोर्ट इसमें विशेश करके जन प्रतिनी दी है इनके द्वारा अभी हमारे द्वारा एक आतिकर्मन की सतती एक सासन की प्रिक्रिया है जिसमें ग्राम में जिस प्रकार से जनता से किसी प्रकार से कोई जनता को तकलिव हो या रास्ते मिवाद हो एसी इस्तति को दूर करने के विदिवात रूप से चावराय पर से अटाये गया है। उनकी व्यकल्पिक विश्ता हमने की गई है। विदिवात रूप से उनको नए स्थान पे इंता इस्थान तरित किया गया है। और वहां पर वह अच्छिक, देखे यहां पर घिकरी में जो गापारिक जो बेटे हों हैं, पूरी तरसे साज की नमबर नाले में बसाहट हैं, जो पुर्व से अवेध हैं, उनको हमेने विदिवात रुप से चिन्नित कर दिया है और चिन्नित करने के पस्चाथ उनको विदिवात रुप से सुनवाई करेंगे नोटीस जारी किया है जारी करने के पस्चाथ उनके जवाब हम बकाइदा सुनवाई करेंगे और उनकी सार्यक सम्माती ले खरके ही विदिवत रुप से उनको हटाने के परिक्रिया चालू करेंगे वो हमारी सतत परिक्रिया है धन्यवाद सब हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा केनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें